Halo dosto नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज हम बात करेंगे ApthaeMouth मे छाले पड़ जाना, मुंह में ब्लिस्टर हो जाना, उजला उजला मुंह के अंदर हो जाता है। ये गर्मी के देख-, दिन में ज़्यादा देखने को क्यों मिलता है, चलिए ये जानते हैं। होने का कारण क्या सब हो सकता है Apthae का, मुंह में छाले पड़ने का कारण क्या सब हो सकता है, चलिए ये जानते हैं। तो पहला हम जानते हैं क्या कि आप जो ब्रश कर रहे हैं वो आपका ब्रश जो है वो हार्ड ज़्यादा है, उस वजह से होता है। कोई भी तरह से आपको अल्सरेशन हो गया उस वजह से हो सकता है। आपकी जो पॉटी हो रही है उसमें कब्जियत है, पेट आपकी नाद ठीक से, आंत ठीक से साफ़ हो नहीं रही है, उस वजह से हो सकती है। कब्जियत लंबे समय से हो रही है, पेट की गर्मी की वजह से ये आपको ब्लिस्टर होने का चांसेस ज़्यादा रहती है, है ना। हर्पिस सिम्प्लेक्स वायरस, ये एक वायरस है, इस वजह से भी ये देखने को ज़्यादा मिलता है, ये मुंह में छाले पड़ना। आप विटामिन सी, आपका जो फूड है खाने पीने में विटामिन सी की मात्रा कम ले रहे हैं, जिस वजह से ये दिक्कत ज़्यादा आती है। पानी बहुत कम ले रहे हैं, पानी की मात्रा कम लेने की वजह से कब्जियत होती है, वो दिक्कत आती है। ग्रीन वेजिटेबल और फाइबरस चीज़, सैलड की मात्रा बहुत कम ले रहे हैं, उस वजह से हो रही है। आप जो फिजिकल वर्क, जो फिजिकल वर्क होना चाहिए वो नहीं कर रहे हैं, प्रॉपर रूप से एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं, फिजिकल वर्क नहीं कर रहे हैं, उस वजह से ये दिक्कत आने की चांसेस रहता है। आप खाने में ज़्यादा मसालेदार चीज़ ले रहे हैं, ज़्यादा गरिष्ठ चीज़ ले रहे हैं, जो आपके शरीर में ठीक से पच नहीं रहा है, गैस का फॉर्मेशन हो रहा है, उस वजह से ये चांसेस ज़्यादा होने का रहता है। तो पेशेंट आएगा तो आपको क्या सब लक्षण देंगे। पेशेंट आएगा तो बोलेगा मेरे मुंह के अंदर ब्लिस्टर टाइप का उजला उजला हो गया है, थोड़ा थोड़ा लाल लाल भी रहती है, खाना खाते हैं तो मिर्च और नमक उसमें बहुत तेज़ लगती है, दर्द होती है, मुंह से सैलिवेशन होते रहता है, मतलब मुंह से लार टपकते रहता है, इस वजह से हम कुछ खा नहीं पाते हैं, कुछ निगल नहीं पाते हैं। ये कुछ कंडीशन लेकर के आएगा। तो उसको कुछ ऐसी मैनेजमेंट पहले बताना है कि कुछ ऐसी मैनेजमेंट, कुछ खाने में आप सुधार लाने से बहुत हद तक ठीक कर सकते हैं। जैसे आप ज़्यादा स्पाइसी चीज़ ना लें, विटामिन सी की मात्रा ज़्यादा लें, पानी अधिक लें, फिजिकल वर्क ज़्यादा करें, अपने जो पॉटी है उसकी कब्जियत नहीं होने दें, पेट की हमेशा सफाई करें। ये कुछ मेंटेनेंस करने से आप प्रॉपर रूप से जो सैलड की मात्रा है, ग्रीन वेजिटेबल है, फाइबरस चीज़ है, खाने में ज़्यादा फाइबर की मात्रा का सेवन करें, ये आपको करेगा आंत की सफाई अच्छे से करेगी। आंत की सफाई अच्छे होने की वजह से आपकी कब्जियत नहीं होगी और कब्जियत नहीं होने की वजह से ये ब्लिस्टर नहीं होगा। अब हम बात करेंगे इसके बावजूद भी दिक्कत रही तो ऐसी कौन सी homoeopathic की दवा है, ऐसी कौन सी बेस्ट दवा है जो आपकी ब्लिस्टर को, आप में जो सैलिवेशन हो रही है, जो लहर हो रही है मुंह में, उसको ठीक करेगा और बार बार जो रिकरेंसी हो रही है, बार बार जो छाले पड़ जा रहे हैं उसको रोकने का ये काम करेगा। तो इस तरह का नए नए जानकारी देखने के लिए यदि आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि इसी तरह का नए नए जानकारी हम आपके लिए लेकर आते हैं, हर तरह की जानकारी आप तक पहुंच सके। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं कि ऐसी कौन सी बेस्ट होम्योपैथ की दवा है जो आपकी छाले को, आपने जो मुंह में लार के जैसे टपक रहा है, लहर हो रही है, दर्द हो रही है, खाने में ठीक से नहीं खा पा रहे हैं, नमक बहुत तेज़ लगती है, मिर्च की मात्रा बहुत तेज़ लगती है, इस चीज़ को आपको ठीक करेगा। तो फर्स्ट दवाई है इसके लिए, जब पेशेंट का कंडीशन आएगा, लहर हो रही है बहुत तेज़, पानी पीने से आराम मिल रही है, तो इसके लिए बहुत अच्छी दवा है बोरेक्स। बोरेक्स का 30 पावर दो दो बूंद करके 3 बार लीजिएगा। किसी भी तरह की लहर, जलन और नमक जो लग रही है उसको ठीक करेगा। और इसके साथ एक और दवाई दे सकते हैं मर्कसॉल। मर्कसॉल का 30 पावर दो दो बूंद करके 3 बार, जब पेशेंट का कंडीशन होगा कि मुंह से बहुत तेज सैलिवेशन हो रही है, मतलब लार के जैसे पानी के जैसे टपकता हुआ है, है ना, इस तरह की कंडीशन है, लहर है, जलन है, गले में बहुत तेज दर्द होती है, तो ये कंडीशन जब लेकर आएगा तो ये दो दवाई बोरेक्स और मर्कसॉल बहुत ही अच्छा कारगर रोल पैदा करता है। इसी तरह के नए नए वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल बने रहें। धन्यवाद।